नमस्ते श्रोताओं, मैं आज अपनी लिखी कहानी नम रसाप, जिसका शीर्षक है नम रसाप, मैं आज आप लोगों के समक्ष पाठ करने जा रही हूँ। तो कहानी इस तरह है। सूरज ऊपर चढ़ आया और ये लड़की अब तक सोई पड़ी है, रुक, ऐसे नहीं मानेगी। गुस्से में उफनती मुई यानी मौसी ने सोती यालेक के कुल्हों पर जोरदार लाते जमाई। उनका जगाने का यही पुराना तरीका था। यालेक मुंह फाड़े सो रही थी। मुंह के किनारे से टपकती लार से तकिया गीली हो गई। इस अचानक मार से यालेक हड़बड़ा कर उठी। मुंह साफ करो अपना, मुई चीख कर बोली। मुंह का बहता लार गले को भी भिगो दिया था। यालेक ने उबासी लेते हुए मुंह से हाथ और गला को पोंछ कर साफ किया। अपनी अलसाई आंखों को मलने के बाद मुई से आंखें मिलाई। उनकी आंखें क्रोध में अंगारे बरसा रही थी। क्या देख रही हो? एकदम ढीठ हो तुम, अपने नाम के अनुरूप। यालेक बुदबुदाई, फिर शुरू कर दिया अपना तकिया कलाम। फुसफुसा क्या रही हो? जो कहना है जोर से कहो। मुझे मालूम है जरूर तुम गाली बक रही होंगी। यालेक ने कोई जवाब नहीं दिया। वो अब भी नींद में थी। स्कूल से दो बार बुलावा आ चुका है। तुजुम सार ने दो दो बार लड़कियां भेजा पता लगाने के लिए तुम जगी हो कि नहीं। मौसी के इस विचित्र उच्चारण से यालेक को हंसी आई। सारी नींद उड़नछू हो गई। वो खी खी कर हंसने लगी। इस दफा बुदबुदाई नहीं, भरपूर मुंह खोलकर उनको सुधारते हुए कहा, सार नहीं सर, तुजुम सर। मौसी को बुरा लगा इस तरह सुधारे जाने पर। सर सार जो भी हो, नीपकागुम यानी मैदानी भाषा हम क्या जाने। यालेक ने अपनी बची खुची नींद को जम्हाई में उड़ाती हुई सूखे बांस का लट्ठा चूल्हे की आग में ठूस दिया। मौसी ने फटाक से मसाब यानी चिमटा उठाकर उसके हाथों पर दे मारा। क्या कर रही हो तुम आलसी लड़की, अभी भी नींद में हो? तुझे मालूम नहीं सूखा बांस जोर से फटता है, बच्चे जाग जाएंगे। यालेक तुनक कर बोली, अच्छा मुझे तो सोने नहीं दिया, क्या मैं बच्ची नहीं हूँ? हैरानी से उसे देखती हुई मौसी ने कहा, तुम तुम कहाँ बच्ची रही? अपनी छाती देख, उभार आ रहा है। शर्म करो, पहले वाला जमाना रहा होता तो तुम्हारी शादी हो चुकी होती। ये तो और भी अच्छा होता। यालेक को कोई उत्तर नहीं सूझा, उत्तर देने की खातिर उत्तर दे दिया। क्या अच्छा होता? देख, जो बच्चे सुस्त होते हैं ना, उसे अपने माँ बाप तक भी पसंद नहीं करते, ससुराल की तो भूल ही जाओ। यालेक ने दरवाजे की तरफ मुंह फेर लिया, मानो जता रही हो मुझे आपकी नसीहतों हिदायतों की परवाह नहीं।
मौसी स्वर में थोड़ी कोमलता लाते हुए, मुझसे जबान लड़ाने से बेहतर है तैयार हो जाओ और स्कूल भागो। यालिक मन ही मन छींक रही थी। बाकी बच्चे दिन चढ़ने तक सोते रहे, उन्हें माफी है, लेकिन मुझे सोने की इजाजत नहीं। सबसे बड़ी होने की यही तो सजा है। प्रकृति के अनंत शाश्वत पुरातन रागों से बंधा एक शांत और उनिंदा कस्बा रागा। इसका जर्रा जर्रा राग में, कमल की बहती कलकल निनाद में उन्मत्त राग, शरद ऋतु में गूत पक्षी के कंठ से फूटता सुरीला राग, अंबर से स्पर्धा करता मयूर मुद पर्वत शिखरों से घर्षण काती हवा की सरसराहटों में भीगा राग। इसी महीने के शुरुआती सप्ताह में यह पुनीत धरा और भी संगीत से सज उठी जब प्रदेश के मुख्यमंत्री दौरे पर आए थे। यहाँ के बाशिंदों ने अपने कला प्रेमी मुख्यमंत्री का गीतों से स्वागत किया और नृत्यों से अपनी श्रद्धा अर्पित की। महिलाओं की टोली पुनू नाच रही थी तो लड़कियों की टोली जाजे नृत्य। गदगद मुख्यमंत्री ने लाल कोट का यूनिफॉर्म पहने गांव बूढ़ा को अपने पास बुलाकर उसकी पीठ थपथपाई। जाते जाते वे ये घोषणा कर चले गए कि इस बार दिल्ली के गणतंत्र दिवस में सांस्कृतिक प्रस्तुति के लिए अरुणाचल से जो टीम जाएगी वो यही रागा से होगी। इस घोषणा से जहां गांव की जवान लड़के लड़कियां मस्ती से झूम उठे, वहीं बड़े बुजुर्गों के पांव हर से थिरकने लगे। मुख्यमंत्री जी कस्बा को अभूतपूर्व इज्जत नवाज कर चले गए, मगर गांव बुरा यानी कि गांव प्रधान के माटे पर चिंता के मारे बल पड़ गया। खुश तो बहुत था, लेकिन चिंता भी सता रही थी, चिंता लाजमी भी थी। ये केवल कस्बे की मान प्रतिष्ठा की बात नहीं रह गई थी, पूरे प्रदेश की साख दांव पर लगी हुई थी। अच्छी तरह से सोच समझकर नर्तक दल का गठन करना होगा। अगर नौसिखियों को दिल्ली भेज दिया और वहाँ शहरी ताम झाम से चकित और हक्के बक्के होकर नाचने के लिए पग नहीं उठा सके तो सब गड़बड़। किसी भी कीमत पर प्रदेश की छवि धूमिल नहीं होनी चाहिए। ये बड़ी जिम्मेदारी का काम है, किसी गैर जिम्मेदार इंसान को नहीं सौंप सकता। सबसे पहले नर्तक दल का गठन, फिर दल के लीडर का चुनाव। काम बहुत है। यह सोचते सोचते गांव प्रधान के सिर में खुजली पैदा हो गई। ऐसा अक्सर होता है, काम की अधिकता के तनाव में उनके सिर में खुजलाहट होने लगती है। बंदरों के मापिक जब सिर को खुजाते लोग समझ जाते गांव प्रधान जरूर किसी परेशानी में है। वे सिर को खुजाए जा रहे थे। अगर इस वक्त कोई नया व्यक्ति किसी अपरिचित ने उन्हें देख लिया होता तो सीधा उसे गलतफहमी हो जाती कि गांव प्रधान के सिर में रूसी का बंधार है या उनको चर्म रोग है।
वे तेजी से सिर को खुजलाते हुए सोचने लगा, टीम का लीडर कोई पढ़ा लिखा आदमी हो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, जो अपनी अगुवाई में टीम को सुरक्षित दिल्ली ले जाए और वापस लेकर भी आए। उन्हें हेडमास्टर तिवारी सर का ख्याल आया। मैदानी आदमी है, मैदानों की जानकारी है, लेकिन हे बड़ा धूर्त, एक एक पैसा दांत से पकड़ कर रखता है, बिल्कुल हिसाबी आदमी है, हमेशा नफ़ा नुकसान तोलने वाला, बिना किसी स्वार्थ के कोई काम नहीं करता। स्कूल की मरम्मत और रखरखाव के लिए जो फंड आया था उसमें भी घपला कर रखा है। इसे टीम लीडर बनाकर दिल्ली भेजना सही नहीं रहेगा, यात्रा खर्च में भी गबन करेगा। अपना जेब भरने के फिराक में बेचारी नर्तियों को, बेचारी नर्ती नर्तकियों को भूखा मार देगा, बिल्कुल विश्वास के लायक नहीं। कोई अपना आदमी हो तो ज़्यादा माकूल होगा। तुजुम सर, तुजुम सर, हाँ तुजुम सर कैसे रहेंगे? हाँ उनके पास बड़े शहरों का अनुभव नहीं तो क्या हुआ, ये तो बहुत सीधा साधा निष्कपट आदमी है। अब तक उसको जो भी काम सौंपा पूरी सच्चाई और ईमानदारी से निभाया, विश्वास तो कर ही सकते हैं। तो इस तरह काफ़ी माता पच्ची के बाद दिल्ली जाने का प्रस्ताव तुजुम सर को गया। देश की राजधानी दिल्ली का अपना रोब है, आकर्षण है, भला उस जगह को देख आने की चाहत किसके मन में ना हो, कौन वहां जाने से मना करता। इधर गांव बुरा के मुंह से प्रस्ताव उगला नहीं कि उधर तुजुम सर छत से तैयार हो गया। डिल डोल शरीर, गोल मटोल चेहरा और खुश खुश रहने वाला तुजुम सर कस्बा का इकलौता एम ए डिग्री होल्डर थे। अरुणाचल यूनिवर्सिटी से अंग्रेजी साहित्य में एम ए पास करते ही इधर कस्बा में उनको नौकरी लग गई। उन दिनों अरुणाचली युवाओं को नौकरी के लिए ऑफिसों के धक्के नहीं खाने पड़ते थे। आहा हा, क्या स्वर्णिम दौर था। एक हाथ में डिग्री की सर्टिफिकेट क्या मिली कि दूसरे हाथ में नौकरी का अपॉइंटमेंट लेटर थम जाया करता था। यही कस्बे में ही तुजुम सर का जन्म हुआ, इसी के मिट्टी में लोट लोट कर बड़ा हुआ, इसलिए दिल में कसक थी। नौकरी के बहाने अरुणाचल के दूसरे इलाके का कोना कोना घूम आएंगे। एमए की पढ़ाई भी प्रदेश से बाहर जाकर पूरी करना चाहता था, मगर घोर आर्थिक तंगी के चलते ये मुमकिन न हुआ। सपना सपना ही बनकर रह गया। उनकी मास्टर्स की शिक्षा भी जैसे तैसे बहुत मुश्किलात में संपन्न हुई। सरकार की ओर से जो छात्रवृत्ति मिलती थी, कभी उनका भेजा खर्च नहीं किया, पर हॉस्टल में उनके अन्य साथी शराब और महंगी सिगरेटों में इस सरकारी सहायता को फूंक डालते थे। अपना तुजुम सर सदा बुरी लत और गलत संगत से एक किलोमीटर की दूरी बनाकर रखते। गुलछर्रे उड़ाने के लिए ना समय था ना पैसा। फाका मस्ती में पढ़ाई समाप्त किया।
जब नौकरी लगी, सोचा था वो पुरानी हुक पूरी हो जाएगी, बाहर ना सही, कम से कम अपने प्रदेश का दूसरा कोना झाँक आऊँ। लेकिन नौकरी लगी भी तो अपने ही कस्बे में। खैर, इससे तुजुम सर को कोई शिकायत नहीं थी। वो सभी से खुश रहने वाला आदमी नहीं नहीं, बल्कि अपने आप से खुश रहने वाला आदमी था। स्कूल में नियुक्ति के दिन से ही बच्चों को खूब मन लगाकर पढ़ाने लगा। सिर्फ़ एक समस्या थी, बच्चे उसे गंभीरता से नहीं लेते थे। बच्चों का भी स्वभाव अनोखा। जहाँ बाकी कड़क मिजाज टीचर से खौफ जदा रहते, वही सदा मुस्कुराने वाला टीचर टूजुम सर से एकदम बेखौफ हो जाते। उनके पीरियड में जमकर हुड़दंग मचाते थे। बच्चों ने कभी उन्हें गुस्साते नहीं देखा। ये बात नहीं थी कि तुजुम सर को गुस्सा नहीं आता था। उनको गुस्सा चढ़ता था, लेकिन बच्चों को यकीन ही नहीं होता कि उनको गुस्सा चढ़ रहा है। वो अपनी शक्ल को संजीदा बनाकर ज़ोर से ऊँची आवाज़ में डांटता, मगर बच्चों को रत्ती भर भी फ़र्क नहीं पड़ता। उल्टा उन्हें लगता तुजुम सर तो अभी हंस पड़ेंगे। जिस चेहरे पर सदैव हँसी का भाव सजा रहता हो, उस पर रोष या क्रोध जैसा अन्य भाव जचता नहीं था। सो बच्चे सोचते कि उनके चेहरे पर उपजा यह अजनबी भाव अभी छुमंतर हुआ। तो कुछ इस तरह से थे हमारे तुजुम सर। इन दिनों खुशदिल तुजुम सर की खुशी में खुश होने का एक और कारण जुड़ गया, दिल्ली की सैर। उनके पाँव आजकल ज़मीन पर नहीं पड़ रहे थे। घूमने का पुराना सपना सच होने जा रहा था। दिल्ली के ख्याल से ही मन मतवाला होकर झूमने लगा। उनकी हसरतों ने उनको पंख पहनाकर अब तक दसियों बार दिल्ली लिवा आ चुकी थी। दिल्ली की खुमारी में वो इस कदर चूर कि राह में जो भी मिलता सबसे दिल्ली की चर्चा करते। दिल्ली में लाल किला है, दिल्ली में कुतुब मीनार है, वगैरह वगैरह। बेचारा अपर मामूली देहात, देहाती किसान लोग ये नाम पहले दफ़ा सुन रहे होते। वे अचरज में पूछते, क्या ये दिल्ली के बाजारों के नाम हैं? तुजुम सर गर्व से अपने सिर को झाड़ते हुए कहता, छोड़ो जाने दो, ये हाई लेवल बातें हैं। घर पर भी उनकी इस सनक के शिकार सब बेटी से बोलकर नीला तांगो कोट को बीसियों बार ढुलवाई, पत्नी से आसमानी रंगों वाला लुरुम माला के बीच बीच में लाल और सफ़ेद मन के टंकवाई। जंगली सुअर के बालों से विभूषित बोपा यानी टोपी को खुद अच्छी तरह से धो पोंछ कर धूप दिखा दिया। तुजुम सर ने डांस टीम में अधिकांश उन महिलाओं को चुना जो कभी किसी रोज अरुणाचल से बाहर गई हो, जिसे बाहरी दुनिया के सफ़र का हल्का अनुभव हो। इससे तुजुम सर को भी यात्रा में थोड़ी सहूलियत हो जाती।
टीम की एक महिला के बच्चे को खसरा हो गया। बीमार बच्चे को छोड़कर इतनी दूर यात्रा और वो भी लंबे समय के लिए, आखिर माँ का दिल था, मानता कैसे? इसलिए मजबूरी में उसे टीम से अलग होना पड़ा। उसके बदले टीम में यालिक को रख लिया गया। भारी शरीर के कारण किशोर उम्र की यालिक अपनी उम्र से काफ़ी बड़ी दिखती थी। वो तो जब बात करने के लिए अपना मुँह खोलती तब उसके लड़कपन का अंदाज़ा होता, वरना वो बिल्कुल प्रोरा दिखते थे। रोजाना स्कूल के फील्ड पर डांस का अभ्यास होता था। आज अभ्यास का अंतिम दिन था। यालिक हाँफती हुई स्कूल पहुंची। उस पर नजर पड़ते ही तुजुम सर की ट्योरी चढ़ गई। तुम्हें शर्म आनी चाहिए, सबसे छोटी और सबसे देर से आती हो, ऐसा नहीं चलेगा, बल्कि बड़ों के आने से पहले छोटों को हाजिर हो जाना चाहिए। चलिए, आपने तो माना कि मैं छोटी हूँ, घर में मौसी मुझे बड़ी होने का ताना मारती रहती है। छोटी कहे जाने पर यालिक को अच्छा लगा। अपनी बकबक बंद करो, जाओ अभ्यास में लग जाओ। अंतिम वाक्य बोलते बोलते तुजुम सर की आवाज़ गले में ही फंसी रह गई और उन्होंने खास कर गला साफ किया। यालिक की हंसी छूटे छूटे रह गई। सोचा तुजुम सर को सही तरीके से गुस्सा जताना भी नहीं आता, काश कोई इनको ठीक ढंग से गुस्सा करना सिखाए। अभ्यास बहुत देर तक नहीं चला। महिलाएं आराम फरमाने के मकसद से वही मैदान पर पैरों को पसार कर बैठ गई। तुजुम सर उनके बीच आकर खड़े हुए और जोशीले स्वर में कुछ इस तरह आह्वान करते हुए कहा, मानो कोई योद्धा अपने लड़ाकुओं को करता हो। अब आप सब ध्यान से सुनिए, हमारा दिल्ली कूच करने का समय आ गया है। इतने दिनों से हमें जिस घड़ी की प्रतीक्षा थी, आखिरकार वो आ गई है। सब अपना कमर कस लो, हमें वहाँ अपनी कला का जौहर दिखाना होगा। मुझे मालूम है आप लोग पहली बार दिल्ली जा रहे हैं, चिंता वाली कोई बात नहीं, मैं भी पहली बार जा रहा हूँ, लेकिन हमें वहाँ इस तरह दिखाना होगा जैसे हम दस पंद्रह बार दिल्ली आ चुके हैं। दिल्ली वालों को कहीं से भी यह नहीं लगना चाहिए कि हम देहाती हैं, हम गवार हैं। याद रखो, हमारे प्रदेश का मान सम्मान हमारे हाथों है। वहाँ आप लोग ऐसे नाचेंगे कि दिल्ली वाले आपके साथ थिरकने को विवश हो जाए। घबराइए नहीं, वहाँ जीत हमारी ही होगी। दिल्ली वालों को हम डूल चटा कर आएंगे। जिला मुख्यालय से हमें लेने के लिए राज्य परिवहन की बस यहाँ पहुँच चुकी है। कल सुबह हम सबको निकलना है। बस हमें दोपहर तक लखीमपुर पहुँचा देगी। शाम को ट्रेन लखीमपुर से ट्रेन है। अब आप लोग घर जाइए, आज रात अच्छी नींद लीजिए, कल सवेरे मुलाकात होंगी।
देश की राजधानी दिल्ली की अहमियत को महिलाएँ कितना जानती थी या नहीं, मालूम नहीं। लेकिन तूजुम सर का जोश, ओज और उतावलापन देखकर महिलाएँ उत्साहित तो ज़रूर हुई, यानी जोश को जोश मिला। उनके ओजस्वी भाषण की समाप्ति पर महिलाओं ने खूब तालियाँ भांजी और तुजुम सर सिर तान कर क्लास की ओर मुड़ गए, मानो दिल्ली वाला जंग इधर स्कूल के मैदान में ही फतेह कर लिया हो। बहरहाल तुजुम सर बड़ी बेचैनी में काटी। अपनी टीम को अच्छी नींद लेने को कहकर खुद पूरी रात करबते बदल बदल कर गुजारा। कब सुबह होगी, कब दिल्ली के लिए रवाना होंगे, यही सोचता रहा। रात बहुत काली और लंबी जान पर रही थी। दरवाज़ा खोलकर पूरब की दिशा में टकटकी लगाता, कब पर्वतों के पीछे से झांकता हुआ सूरज का दर्शन होगा। जंगल से कोई अनाम जानवर चिंघाड़ता तो वहम हो जाता कि मुर्गे ने बांग दे दिया। हाथ में बंधी घड़ी को कान के समीप लाकर ये ताकीद करता कि चल रही है या नहीं। वो तो परेशान था ही, साथ में पत्नी भी परेशान। सो जाओ, सुबह होने में अभी बहुत वक्त है। फुहर औरत, पति दूर सफ़र पर निकल रहा है, ये भी ना सोचा कि सही सलामत लौट आने के लिए थोड़ी दुआ भी मांग ली जाए, बस सोने की पड़ी है। सुबह होनी थी, सो हुई। सूरज को अपने नियत समय पर उगना था, सो उग आया। स्कूल के मैदान पर गाँव प्रधान के साथ पूरा गाँव पहुँच गया। तुजुम सर की टीम को विदाई देने के लिए। गाँव बुरा अपने साथ निव यानी पुजारी को भी लेता आया था। निर्विघ्न यात्रा के लिए पुजारी ने मंत्र पाठ करके टीम के हर एक सदस्य के ऊपर फूंक मारा। तुजुम सर ने खास तौर पर पुजारी से इसरार किया कि राज्य परिवहन की जर्जर, चरमराती, चीर परिचित नीले रंग की बस पर भी कुछ मंत्र झाड़ दे। शायद उनको ये उम्मीद जगी हो। पुजारी के मंत्रोच्चार से खटारा बस फर्राटे से दौड़ लगाती हुई समय से मंजिल पर पहुँचा देगी, वरना ये बस समय पर किसी सवारी को गंतव्य तक नहीं पहुँचाने के लिए कुख्यात है। और महिलाओं को विश्वास था कि पहाड़ों के सर्पिले रास्तों के खतरनाक मोड़ों पर मंत्र उनके लिए रक्षा कवच का काम करेगा। आज तक का रिकॉर्ड बतलाता है ये बस चलती कम, पहाड़ी खड्डों में लुढ़कती ज़्यादा थी। जैसे ही टीम बस पर चढ़कर सीटों पर जम गई, काले काले धुएँ का बादल उड़ाती हुई चल पड़ी बस। डीजल से गंधाती सारी सीट सीट तो केवल कहने भर के लिए था, लोहे की हड्डियों का ढांचा कहना ज़्यादा मुफीद होगा। चंद मिनट के लिए भी इन सीटों पर बैठे रहने का मतलब था शरीर के कल पुर्जों का टूट कर फूट कर अपने जगह से खिसक गिर पड़ना। तुजुम सर बीच बीच में अपनी सीट से उठकर सबका हालचाल पूछ रहा था।
यालेक का मन उचटा हुआ था। अभी से ही घर की याद सताने लगी। घर पर मौसी का गाली और फटकार सुनकर सौ बार घर छोड़कर भाग जाने की खसम खाई थी, मगर अब उसी मौसी की सबसे ज़्यादा याद आ रही थी। उसका खिन्न मुँह देखकर तुजुम सर उसके बगल में बैठ गया। ना, इस तरह उदास नहीं होते, बताओ क्या हुआ? लरचती आवाज़ में यालेक बोली, घर की याद आ रही है मुझे। तुम पहली बार कस्बे से बाहर जा रही हो ना, इसलिए। पर तुम अकेली कहाँ हो? देखो हम सब हैं, सारे लोग तुम्हारा खास ख्याल रखेंगे। आखिर तुम सबसे छोटी जो हो। तुजुम सर के स्वर में रुई की सी नम्यता थी। आत्मीयता के दो बोल से यालेक की घबराहट शनह शनह पिघलने लगी। जंग खाए खिड़की का शीशा खोलने में तुजुम सर ने मदद किया। यालेक बाहर के नज़ारों में खो गई। पेड़, टीले, पहाड़, झरने सब गाड़ी की उल्टी दिशा की ओर भागे जा रहे थे। ज्यों ज्यों कस्बा पीछे छूटा जा रहा था, त्यों त्यों यालेक की पीड़ा यालेक की पीड़ा घनीभूत हो रही थी। जिस बात का डर था वही हुआ। किमिन पहुंचने से पहले ही बस में करावी आ गई। अब तनाव के मारे तुजुम सर का ब्लड प्रेशर हाई। जी घबराया, माथा चकराने लगा, आंखों के आगे अंधेरा छा गया। समय पर नहीं पहुंचे तो ट्रेन हाथ से निकल जाएगी, फिर दिल्ली यात्रा का क्या होगा? घूमने का सपना क्या कभी फलीभूत नहीं होगा? खैर, किसी तरह से अपने आप को संभालते हुए ड्राइवर से मिन्नतें किया, कुछ भी करके हमें समय से पहुंचा दो। मगर गाड़ी एक बार बैठ गई तो बैठ गई, मानो कोई बिगड़ेल खुसट बुढ़िया जो सिर्फ अपनी सुनती हो, दूसरों की नहीं। लाख जतन के बाद भी स्टार्ट नहीं हो रही थी। इंतजार की घड़ी लंबी खींचने लगी तो तुजुम सर की मिन्नतें गुस्से में बदल गया। सफ़र के शुरू में एक बार गाड़ी की हालत तो जांच लेनी चाहिए थी, तब गड़बड़ी का पता चल जाता तो वहां जीरो के गराज में ठोक पिटवा लेते, नकारा ड्राइवर कहीं का। ड्राइवर ने पलट कर वह जवाब दिया कि पल भर के लिए तुजुम सर लाजवाब हो गया। गाड़ी बीस साल पुरानी है, सरकार अगर नीलामी भी करेगी ना, कोई कबाड़ वाला भी इसको हाथ लगाना पसंद नहीं करेगा। ये तो मैं हूँ जो गड्ढों भरी पहाड़ के जोखिम रास्तों में बरसों से दौड़ा रहा हूँ। तुजुम सर को जैसे सांप सूंघ गया हो। उसकी चुप से ड्राइवर की हिम्मत और बढ़ी। देखिए सर, खस्ता हाल गाड़ी की कल पुर्जे टूटते और जुड़ते रहते हैं, ये कोई निराली बात नहीं है।
अभी कौन सा पुर्जा टूटा है? छोड़िए सर, आपसे क्या मैकेनिक गिरी कराएँगे, टूटा है तो जुड़ जाएगा। इतनी आसानी से कह दिया, आपने बड़े साहब से शिकायत क्यों नहीं करते? ये तो सवारियों की ज़िंदगी के साथ खिलवाड़ है। क्या बात कही, शिकायत करके हमें नौकरी से थोड़ी बाहर होना है। वैसे आप तो पढ़े लिखे हैं, आप क्यों नहीं अर्जी डालते नई गाड़ी के लिए? ड्राइवर का तेवर और साहस दोनों बढ़ता जा रहा था। बात तो तुम सही कर रहे हो, लेकिन ये वक्त बहस का नहीं, कोई उपाय सोचो। अब इस जंगल में कहाँ कोई उपाय मिलेगा? हाँ, एक उपाय है। क्या? इंतजार। इंतजार के सिवा उपाय नहीं। इंतजार करे, कोशिश तो मैं कर ही रहा हूँ, ड्राइवर ने बेरुखी में कहा। गाड़ी के मरम्मत से हाथों में कालिख पुत गया था। उसने मैली चित्रानुमा गमछा से हाथों को पोंछा। उसी गमछे से अपने पूरे बदन को ज़ोर ज़ोर से झाड़ा, जैसे शरीर की सारी थकान झाड़ रहा हो। बीड़ी सुलगाकर तीन चार लंबा कस खींचा और अपने को फिर से मरम्मत के काम में वापस झोंक दिया। ड्राइवर पर उसके गुस्से का कुछ असर नहीं हुआ। इस बात से तुजुम सर दिल ही दिल में झल्ला रहे थे। बेकार अपना खून जलाया। वैसे तुजुम सर गुस्सा कहाँ होते हैं, वो तो मात्र गुस्सा होने का नाटक करते हैं। एकाएक वो आवाज आई जिससे सुनने के लिए जिसे सुनने के लिए उसका कान तरस रहा था। गड़गड़ाहट के साथ गाड़ी स्टार्ट हो गई। तुजुम सर कलबर्ट पर चढ़ा बैठा था। सुनते ही अति उत्साह में कलबर्ट से खाई की ओर कूदने वाले थे। वो तो भला हो ड्राइवर का जिसने उसे ऐन समय पर रोक लिया। टीम की महिलाएँ टहलती हुई कुछ दूर निकल गई थी पहाड़ी झरना में हाथ मुंह धोकर तरोताजा होने। उन लोगों को वापस बुलाने के लिए तुजुम सर उल्टे पाँव दौड़ पड़ा। यात्रियों के स्वागत में ऊँघता और झपकी मारता लखीमपुर का सादा और छोटा सा रेलवे जंक्शन। ट्रेन पटरी पर लग चुकी थी। गनीमत थी कि खंडहरनुमा बस ने वक्त रहते तुजुम सर की टीम को मंजिल पर पहुंचा दिया। उन्होंने सारी महिलाओं को सीट पर बिठाने के लिए इधर उधर दौड़ा, वरना ट्रेन छूट जाने के डर से पूरी बस यात्रा के दौरान उनका प्राण सूख रहा था। अब जाकर विश्वास हुआ आखिरकार ट्रेन पर पूरी टीम लद गई। वो ट्रेन के बर्थ को इस तरह छू छू कर देख रहे थे जैसे कोई खोई हुई वस्तु बहुत प्रतीक्षा के बाद मिली हो। दरवाजे के बिल्कुल नज़दीक तुजुम सर और यालिक यालिक की सीट थी। सीटी बजी और ट्रेन ने आहिस्ता आहिस्ता रफ्तार पकड़ी। तभी अचानक दरवाजा पर एक जवान हड़बड़ाता हुआ भागा भागा कूदता हुआ चढ़ा। इस अफरा तफरी में उसका पैर फिसल सकता था, लेकिन तुजुम सर ने उसकी बाह पकड़कर अंदर खींच लिया था।
उसके हाथ में छोटा सूटकेस था। हुलिया बता रहा था आर्मी का जवान है, क्योंकि बदन पर आर्मी का यूनिफॉर्म था। सिर पर सुंदर कलपदार पगड़ी, भूरी उद्दीप्त नूरानी आँखें, सुडौल नुकीली ऊँची नाक, पतली गलियों सी होठों के ऊपर बिछी काली घनेरी मूछें। करीने से सवारी मूछों के बाद होठों के किनारों से ऊपर की तरफ़ मुड़ा हुआ था। मूछों की कटाई चटाई यानी कि बनावट में गजब का सम्मोहन और आकर्षण था। मूछें चमकदार थी, शायद तेल वेल मला हो। वो दरवाजे के सामने साइड वार, साइड लोअर वाले सीट के नीचे सूटकेस को भीतर सरकाने के बाद सीट पर बैठ गया। ट्रेन की गति बढ़ती जा रही थी। तुजुम सर अपनी सीट पर बैठ कर उठ ज़्यादा रहे थे। महिलाओं की छोटी मोटी दिक्कतों को सुलझाकर वापस सीट पर लौट आ जाते। इस वजह से आर्मी जवान को शायद गलतफहमी हुई कि तुजुम सर को, सर का कोई अस्थाई सीट नहीं है। क्या यह आपकी सीट नहीं है? नहीं नहीं, सीट मेरी ही है। असल में मैं पूरी टीम के साथ हूँ, टीम का लीडर हूँ ना, इसलिए किसी को कठिनाई ना हो, उठ उठ कर देखना पड़ता है। अच्छा अच्छा, आर्मी जवान ने पूरे माजरे को समझने के बाद कहा। उसने महसूस किया इस अल्प बातचीत के दौरान दो आँखें उसे फाड़ फाड़ कर देख रही थी। तुजुम सर से नजरें हटाकर उन छोटी छोटी घूरती आँखों की ओर नजरें मिलाई। दो जोड़ी आँखें परस्पर टकरा उठी। याला कि एकदम ताज्जुब हो गई। उसकी अचकचाहट को भाप कर आर्मी जवान ने नजरें फेर ली। चाय वाला चाय की हाँक लगाता हुआ डिब्बे में घुसा। आर्मी जवान ने चाय वाला को पास बुला लिया। उसको चाय दिया। चाय का मोल लेकर चाय वाला चलता बना। गर्म भाप उड़ाती चाय को अपनी महीन लकीर सरीखी होठों से फूंक कर वो हलक के नीचे उतारने लगा। यालेक ने अपनी नीची नज़रों को चुपके से उठाकर आर्मी जवान की कमीज के जेब के ऊपर टंगा नेम प्लेट की ओर ताका। नेम प्लेट पर सुस्पष्ट और सुलेख अक्षरों में एक नाम गुदा हुआ था। यालेक ने नेम प्लेट पर लिखे नाम को तीन हिस्सों में तोड़कर पढ़ा। पर मिन दर। दूसरी कोशिश में पूरा पड़ गई। परमिंदर। अच्छा, तो इसका नाम परमिंदर है। परमिंदर यालेक की नज़रों की करतूत से अनजान सिर को हल्का झुकाए बैठा था। कुछ अपनी लंबाई और कुछ पगड़ी के कारण कमर को सीधा तान कर बैठने में समस्या आ रही थी। बहुत संभल कर बैठने के बाद भी सिर ऊपर के बर्थ से टकरा जाता। चाय खत्म करके दोनों हाथों को फैलाकर परमिंदर ने जोर से अंगड़ाई लिया और सीट पर चौड़ा होकर लेट गया। तुजुम सर फिर उठकर चले गए।
कोई यात्री उसे ट्रेन में भटकती आत्मा का खिताब दे भी दे तो कोई गलत नहीं होगा। <laughs> परमिंदर छत की शून्यता को बेफिक्री में निहार रहा था, मगर ये बेफिक्री ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाई। लगातार दो आंखें उसे कनखियों से देखे जा रही थी। इस एहसास से परमिंदर ज़रा असहज हुआ। उसने अपने आप से सवाल किया, क्या मेरी शक्ल सूरत किसी से मिलती है? शायद उस लड़की के किसी जान पहचान से। क्या मेरे चेहरे में वो किसी अपने को तलाश रही है? मुमकिन है। दुनिया में काफ़ी लोगों की शक्लें मिलती है। रब भी इंसान बनाते बनाते हूबहू वही नैन, नाक, नक्श किसी और को बख्श दिया। रब के कारखाने का एक पीस मैं हूँ तो हो सकता है दूसरा पीस लड़के ने कहीं देखा हो। चंगी बात है। इसी उधेड़ बुन में उसकी नज़रें छत से फिसल खाती हुई यालेक की नज़रों से फिर गई। यालेक एक बार फिर पूरी तरह सकपकाई, मानो किसी ने दबे पाँव आकर पीछे से दबोच लिया हो। अपनी झेप दूर करने के लिए उसने शॉल से मुंह ढक लिया। तुजुम सर अपनी गश्ती से लौट आए थे। उनको वापस सीट पर देखकर परमिंदर बोला, ठीक है सब? हाँ हाँ सब सो गई। अब तो सुस्ता लो जी आप, परमिंदर ने सलाह देते हुए कहा। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा आप कहाँ जा रहे हैं? रंगिया। ओह, रंगिया तो पास ही है। मैं टीम को लेकर दिल्ली जा रहा हूँ। तुजुम सर ने जानबूझकर दिल्ली शब्द पर जोर डाला। वैसे मैं चंडीगढ़ जा रहा हूँ, रंगिया से अगली ट्रेन पकड़नी है। ओह, आई सी, वंडरफुल। तुजुम सर ने एक फीकी खुशी व्यक्त किया। अच्छा, आप लोग दिल्ली किस काम से जा रहे हैं? Central government has invited us for cultural presentation on Republic Day. That's why we are going. बहुत बढ़िया, मुबारका मुबारका। You know it's a huge responsibility, our state's reputation is at stake. मैं समझ सकता हूँ। All the best. Thank you thank you, we will perform our best. Tujum sir विश्वास से भरकर बोले। यालेक तुजुम सर की अंग्रेजी सुनकर मन के अंदर मुस्कुरा उठी। अंग्रेजी के टीचर होते हुए भी तुजुम सर क्लास में कहाँ अंग्रेजी बोल पाता था। बच्चे अंग्रेजी समझते ही नहीं थे। अंग्रेजी उनके लिए दूर की कौड़ी थी। अपनी ओर से तुजुम सर ने बच्चों को अंग्रेजी सिखाने का भरसक प्रयास किया, मगर बच्चे उनसे ज़रूरत से ज़्यादा हिले मिले थे, इसलिए उनके पाठ को अधिक तवज्जो नहीं देते थे। मजबूर होकर अंग्रेजी के विषय को अपनी बोली में पढ़ाना समझाना पड़ता था और जो गैर स्थानीय बच्चे थे उनको हिंदी में समझा बुझाकर काम चला लेता।
कोई दूसरा टीचर होता तो डंडे की चोट पर अंग्रेज़ी सिखला देते, संभव है मार के दर से बच्चे सीख भी जाते। पर तुजुम सर और डंडा? नहीं नहीं नहीं, अपने तुजुम सर तो अहिंसक ठहरे। भले ही बच्चे ए फॉर एप्पल के बजाय ए फॉर आइसक्रीम कह दे, तुजुम सर कभी हाथ नहीं उठाएँगे। हाँ, अधिक से अधिक बच्चे को झिड़क सकते थे। वैसे भी उनका पाला बड़े बच्चों से पड़ता था, छोटों से नहीं। यह ट्रेन में अंग्रेज़ी झाड़ने का जब मौका मिल रहा था तो तुजुम सर अपने मन की भड़ास मन में क्यों रखने लगे? इसलिए दिल खोल कर अंग्रेज़ी भगा रहे थे। बहुत मुमकिन है अपने अंग्रेजदा मन को तसल्ली पहुँचा रहे हो। ट्रेन एक बियाबान जगह पर रुक गई। शायद ट्रैक बदलने वाली थी। ट्रेन रुकी रही। लग, लगता है जिस ट्रैक पर चढ़ना हो वहाँ पहले से कोई ट्रेन चली आ रही हो। इसका मतलब ट्रेन दूसरी ट्रेन को रास्ता देने के बाद ही ये ट्रेन आगे बढ़ेगी। परमिंदर दरवाजे के पास आकर खड़ा हो गया। ठंड हवा बह रही थी। चाँद के शीतल बारीक उजाले में उसकी मूछों के बाल और सघन हो गए। परमिंदर ने जेब से सिगरेट का पैकेट निकाला और कुछ सोचता हुआ सिगरेट जलाया। एक सुट्ठा खींचकर धुआँ को आसमान की तरफ़ उछाला। आसमान पर टंगा चाँद होले होले हवा के संग डोल रहा था। चाँद के चारों ओर इंद्रधनुषी घेरा बना था। जादुई नज़ारा, सफ़ेद गोल गोल चंदा और उसके बहुरंगी झालर। हालाँकि दिन में ये सातों रंग प्रखर रूप में दिखलाई पड़ते हैं, रात को तो मात्र झलक भर मिल रही थी। रात की नीरवता का लुत्फ उठाते हुए परमिंदर ने सोचा, क्या वो अभी मुझे देख रही होंगी? चोर आँखों से उसने एक बार यालिक को देखा। हाँ बेशक खुलकर ना सही, मगर दबी आँखों से वो उसे देखे जा रही थी। वापस देखने का साहस ना हुआ, क्योंकि परमिंदर जानता था ऐसा करने पर वो घबरा जाएगी। हल्के धक्के के साथ ट्रेन स्टार्ट हुई। ट्रेन की स्पीड पकड़ने से हवा की मंद बहाव तेज हो गई। परमिंदर थोड़ी देर और दरवाजे के करीब खड़ा रहना चाहता था, पर सर्द हवा सुई बनकर बदन को चुभो रही थी। डिब्बे के भीतर निरंतर अपने ऊपर चिपकी दो आँखों से उसे बेचैनी हो रही थी। उधर अंदर दम घुटा घुटा सा महसूस होता था, इधर द्वार पर खुला खुला और उन्मुक्ति का एहसास था। पर यहाँ खड़ा रहने का भी क्या फ़ायदा, नजरें तो यहाँ तक पीछा नहीं छोड़ रही। बाहर खड़ा होने का अब कोई हाथ, अब कोई टूक हाथ नहीं लगा। वो भीतर सीट पर लौट आया। तुजुम सर ने आत्मीयता भरे स्वर में कहा, Why don't you sleep for a while? Train slow है।
इस पर परमिंदर ने सवाल किया, आपकी टीम के सारे लोग सो गए होंगे? यस यस लॉन्ग बिफोर। अब असल सवाल पर आते हुए परमिंदर पूछा, ओके ओके ओके, आपके साथ वाली लड़की क्यों नहीं सो रही? क्या उसको नींद नहीं आ रही? तूजुम सर हंसकर, <laughs> ओ you mean यालिक, वो आज बस में बहुत सोई। So now she is not sleepy at all. Hmm अच्छा, तो यालिक नाम है लड़की का। परमिंदर के भीतर उत्साह का हल्का सा लाभा फूटा। What are you thinking so seriously? Tujum sir के इस प्रश्न से वो धीरे से चौंक पड़ा। ऐसा लगा कुछ चुराते हुए पकड़ा गया हो। हकलाकर कहा, actually this names are bit strange for me, इसलिए नाम या, या, याद रखने की कोशिश कर रहा हूँ। तुजुम सर ने तरकीब सुझाने के लहजे में कहा, okay, not a big problem. नाम याद रखने का सबसे आसान तरीका मैं बतलाता हूँ। नाम का मीनिंग याद कर लो, नाम खुद ब खुद याद आ जाएगा। यालिक का मतलब होता है जिद्दी। Now you will not forget, I hope so. Parminder रजामंदी में कहा, no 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 no, never never. अपने बारे में चर्चा किए जाने पर यालिक शर्मा उठी। गोरे गोरे गालों पर सुर्खियां छा रही थी, जिसे छिपाने के लिए अपने जुल्फों को ओढ़नी बनाकर गालों से लपेट लिया, पर गालों की लालिमा परमिंदर से छुपी नहीं थी। उसने हया का सुर्ख रंग देख ही लिया। दो प्यारी प्यारी आंखें परमिंदर की नज़रों के रास्ते दाखिल होती हुई उसका दिल, दिमाग और समूचे बदन पर चिपक गई। बेबस परमिंदर पूरी तरह इन आंखों के वश में, गिरफ्त में था। थरथराते लबों से परमिंदर बस इतना ही बोल पाया, सपने में तुम्हारे नाम की तरह तुम्हारी आंखें भी बहुत ज़िद्दी है। उसके बाद धीमी धीमी खड़खड़ाहटों का स्वर गूंजा। परमिंदर सो गया था। तुजुम सर ने परमिंदर को जगाते हुए बोला, रंगे आने वाला है, come on get up. Parminder मधुर नींद से जगा और सीट के नीचे से सूटकेस को निकाला, अपनी पगड़ी ठीक किया। इसके बाद दरवाजे आ, दरवाजे के पास आकर खड़ा हो गया। तुजुम सर गुड बाय कहने के लिए उसके पास आया। आप उतर जाए इससे पहले आपसे कुछ ज़रूरी बात करना चाहता हूँ। यालिक ने कहा, उसके कारण अगर आपको कोई असुविधा हुई हो then she is very sorry for that. मुझे पता है जब से आप ट्रेन पर चढ़ा यालिक आपको अपलक घूरे जा रही थी। मैंने पूछा भी, क्या कहा उसने? परमिंदर ने अधीर होकर पूछा। अपनी अधीरता पर थोड़ी शर्मिंदगी भी महसूस हुआ। वो बोली, आपकी जैसी सुंदर मूछें उसने पहले कभी नहीं देखा। <laughs> एक्चुअली हम जिस समाज से आते हैं, वहाँ आम तौर पर मर्दों की इस तरह की मूछें नहीं होती। लंबी दाढ़ी रखते हैं या फिर बिल्कुल छोटी मूछें। आपकी जैसी लंबी और सजीली मूछें नहीं, ऐसी मूछें यालिक ने टीवी पर सिर्फ़ फिल्मी हीरो के देखे हैं। अब शर्माने की बारी परमिंदर की थी। Please you say goodbye to her, कहता हुआ तुजुम सर अंदर से यालेक को ले आया। यालेक सकुचा कर तुजुम सर के कान में फुसफुसाती हुई कुछ बोली। तुजुम सर ठठाकर हंस पड़ा। <laughs> इससे पहले परमिंदर कुछ समझ पाता, तुजुम सर ने कहा, इफ़ यू डोंट माइंड, ये आपकी मूछ एक बार छू कर देखना चाहती हूँ। माय प्लेजर, परमिंदर ने जवाब दिया। यालेक ने लाज भरी नन्ही नन्ही उंगलियों को परमिंदर की मूछों पर फेरा, मूछों को सहलाया, धीरे से खींचा, मूछों के कड़क बालों को उंगलियों में दबाकर थोड़ा सहलाई और रगड़ा भी। उसकी आंखें आनंदातिरेक में अपने आप बंद हो गई। हम्म, नम रसाप। क्या बोली? पूछ बैठा परमिंदर। यालेक ने शब्दों को दोहराई, नम रसाप। इस सवाल जवाब के बीच तुजुम सर से उत्तर आया, नम रसाप। नम रसाप का मीनिंग है घनी मूछों वाला। ट्रेन पुनः रुकी। टीटी ने ऊंचे स्वर में यात्रियों से कहा, रोंगिया पाइसे, रोंगिया पाइसे, यानी रोंगिया आ गया। परमिंदर सुटकेस थाम कर उतर गया। आखिरी बार यालिक को भरी भरी नजर से देखा। जिस हाथ में सूटकेस नहीं था, उस हाथ से अपने मूछों को ऊपर ऐठा और यात्रियों की भीड़ में अंतर्धान हो गया।